Hi friends, welcome to our channel Super Trader Lakshya. यहाँ पे एक और एनालिसिस वीडियो में आपका स्वागत है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा दोस्तों तक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगे ये वीडियो। दूसरी चीज़ है कि इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्केट एनालिसिस की, करंटली क्या लेवल्स पे हम आ चुके हैं, जो हमारे टारगेट्स थे ऑलमोस्ट हम वहाँ पहुँच चुके हैं। जो पहले टारगेट्स हैं, वैसे तो मैं जो मेरा व्यू है over period of next two three months वो मैंने आपको पहले बताया है, लेकिन फिर भी एक शॉर्ट टर्म में जो फॉल के बाद का लेवल था ऑलमोस्ट हम उसके आसपास हैं। यहाँ से एक बाउंस और फिर एक फॉल हो सकता है अगर यूएस मार्केट भी वीक बना रहा। तो ये मेरा व्यू था ओवरऑल। इस वीडियो में हम और बात करेंगे कि किस तरीके से आप brokerage बचा सकते हो, जो एक मेजर कॉस्ट होता है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इंडियन मार्केट में क्या फिलहाल दिख रहा है और ग्लोबल मार्केट में क्या दिख रहा है। तो ग्लोबल मार्केट की बात करें तो कल बड़ा फॉल आया, जो बॉन्ड यील्ड्स हैं वो हाई पे गई, डॉलर हाई पे गया और आपका क्रूड ऑयल भी हाई पे था, लेकिन क्रूड ऑयल यहाँ पे गिरा हुआ है। जो बॉन्ड यील्ड्स हैं थोड़ी सी ठंडी हुई हैं और जो डॉलर है वो भी ठंडा हुआ है, 107 पार कर गया था, अभी 106.6 पे है। तो ये चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा बुरी नहीं है, जैसा मैं कह रहा था पहले भी, थोड़ा सा यूरो में भी स्ट्रेंथ आई है, इससे थोड़ा सा यूरोपियन स्टॉक्स में भी उनको सपोर्ट मिलेगा और यूरोपियन स्टॉक्स ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा गिरे हुए थे, लेकिन बॉटम से काफ़ी बैलेंस मतलब एक थोड़ा सा आया है, बाउंस आया है। तो ओवरऑल जो कहने वाली बात यह है कि जो प्रॉब्लम थी, मैक्रो प्रॉब्लम्स थी, वो कम होती हुई यहाँ पे दिख रही हैं। अब हम उसके बाद बात कर लेते हैं कि रुपी जो है थोड़ा 83.3 पे है, डॉलर जबकि थोड़ा सा वीक स्ट्रांग हुआ था तो वीक हुआ है, तो उसके बाद भी थोड़ा रुपी में वीकनेस आई है। डेफिनेटली वो थोड़ा बहुत असर आना चाहिए था जो डेफिनेटली नहीं आया था अभी तक, तो वो आपको कैचअप होता हुआ दिख रहा होगा। क्रूड ऑयल गिरा हुआ है, ये एक अच्छा साइन हो सकता है इन्फ्लेशन के लिए, इंडिया के लिए और ग्लोबल मार्केट्स के लिए भी, क्योंकि crude oil related inflation already पिछले कुछ महीनों से बढ़ रही थी, जिसके कारण फेड का जो इन्फ्लेशन का मेजरमेंट था और व्यू था वो भी थोड़ा सा बढ़ा हुआ था, हाई था। अब हम बात कर लेते हैं इंडियन मार्केट में। हाय फ्रेंड्स, इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़े, जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में आपको बताया था कि मैं यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूँ, किस तरीके से आपका brokerage बच सकता है। तो brokerage बहुत बड़ा कॉस्ट होता है। Trading में हमेशा समझाता हूँ एक बिजनेस की तरह है, और बिजनेस में जब आप कॉस्ट को कम करते हैं तो आपका प्रॉफिट बढ़ता है। अगर आपका लॉस भी होता है तो कम लॉस होता है, क्योंकि आपका कॉस्ट कम होता है, क्योंकि brokerage एक बहुत बड़ा कॉस्ट होता है जो लोग पे करते हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पे अपना brokerage का भी चेक नहीं करते, तो आपके मेल पे एक कॉन्ट्रैक्ट नोट आता है जिसको आप चेक करेंगे, अपने ब्रोकर के जो बैक ऑफिस पे जाएंगे वहां पे चेक करेंगे तो आपको नेट brokerage आपने कितना पे किया है वो आपको पता चलेगा कि बहुत बड़ा अमाउंट है। कई बार तो आपको लगेगा यार जितना बड़ा लॉस है उतना ज्यादा आपका brokerage अमाउंट है, और ये प्रॉब्लम ऑप्शन बायर के साथ बहुत ज्यादा होती है। तो यहाँ पे एक बेहतरीन ऑप्शन के बारे में बात करूंगा जो कि आपको brokerage से छुटकारा दिला सकता है। इसका नाम है Shoonya बाई फिनवेशिया। तो यहाँ पे brokerage एकदम माफ है, यहाँ कोई भी brokerage नहीं लगता और यहाँ पे एनुअल मेंटेनेंस चार्ज भी नहीं लगता। तो है ना बढ़िया सौदा, जहाँ पे आपको जो एक्स्ट्रा कॉस्ट है जो आपका लॉस में ऐड होता है या प्रॉफिट को कम करता है वो आपको लगेगा ही नहीं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पे अगर आप Shoonya की वेबसाइट पे जाएंगे brokerage कैलकुलेटर पे, और वहाँ पे आप कोई भी ऑप्शन trade के बारे में डालते हैं, सपोज आपने 100 में कोई ऑप्शन को बाय किया, ठीक है, एफएनओ में जाइए यहाँ पे 100 में बाय किया, 120 पे सपोज सेल किया, 20 रुपीज आपने बुक किया ऑप्शन में, और उसके बाद क्वांटिटी थी 500 क्वांटिटी, जो कि काफी क्वांटिटी है, ठीक है। अब आप देखिए 500 क्वांटिटी अगर आप ट्रेड कर रहे हो ऑप्शन में तो आपको कितना पैसा लग रहा है आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे टर्नओवर दिखा रहा है आपको, एसटीटी दिखा रहा है, brokerage आप देख सकते हैं यहाँ पे जीरो है। तो यही मैं बात कह रहा था कि यहाँ पे brokerage आपको जीरो आता है। आप देखिए जो बाकी के चार्जेस हैं वो गवर्नमेंट के चार्जेस रहते हैं, कॉस्ट टू ट्रेड यहाँ पे आपको दिखा देता है, सेबी फीस गवर्नमेंट को जाती है, जीएसटी सरकार को जाता है, ट्रांजैक्शन चार्जेस भी जाते हैं, एसटीटी। तो आपका जो brokerage है वो एकदम जीरो है और उसके अलावा आपको कोई भी चार्जेस अलग से नहीं लगते हैं, जो लगते हैं वो सरकारी और मैंडेटरी चार्जेस होते हैं। ये आपको यहाँ पे मैं दिखाना चाहता था।
लेकिन यहाँ पे फिर भी एक ब्रोकर्स के कंपैरिजन को मैं आपको दिखाऊंगा कि कितना डिफरेंस आता है अगर आप फ्यूचर में ट्रेड करते हैं, अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं, अगर आप इक्विटी में ट्रेड करते हैं Shoonya पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन में कि Shoonya में जो brokerage है अगर आप देखेंगे टोटल, अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो 89.14 है और ये बाकी ब्रोकर में ऑलमोस्ट सेम है, कुछ ब्रोकर में आपको ज्यादा भी मिलेगा। अगर आप यहाँ पे जाते हैं फ्यूचर में देखते हैं तो आपको मिलेगा, ये भी काफी कम है in comparison to other brokers. और अगर आप इक्विटी कैश में जाते हैं तो यहाँ भी काफी आपको डिफरेंस मिलेगा। यहाँ पे आपको लगेगा कि यार यहाँ पे सिर्फ brokerage बचाने के लिए मैं क्यों मूव करूं, लेकिन यहाँ पे आपको brokerage के अलावा बहुत सारे एनालिटिकल टूल्स, बहुत सारे स्क्रीनर्स मिलते हैं, Shoonya पे ट्रेडिंग व्यू के चार्ट्स मिलते हैं, सारे 100 से ज्यादा इंडिकेटर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। यहाँ पे आपको एआई बेस्ड स्टॉक प्रेडिक्शन भी मिलता है, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। Shoonya NSE, BSE, MCX, NCDEX, और सेबी के साथ रजिस्टर्ड ब्रोकर है और इनके पास एनबीएफसी का भी लाइसेंस है।
CDSL
तो होप आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी कि किस तरीके से आप अपने brokerage को कम कर सकते हैं। Shoonya एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है, तो चेकआउट करिए। वीडियो के पिन कमेंट में लिंक दिया हुआ है, brokerage कैलकुलेट करने का भी जो कैलकुलेटर है उसका भी लिंक दिया हुआ है, तो चेकआउट कर लीजिएगा। और अगर ये अच्छा लगे ऑप्शन तो आप इसको जरूर यूज करिएगा। आइए चलते हैं, बात करते हैं अपने एनालिसिस के बारे में। सबसे पहले यहाँ पे बात करूंगा मैं कौन सा सेक्टर है। सबसे पहले हम Nifty की बात कर लेते हैं। Nifty में अगर आप आज का जो एक कैंडल स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये बहुत ही लॉन्ग लेग्ड आपको एक आ, आ, क्या कह सकते हैं, हैमर कह सकते हैं इसको, लेकिन बॉडी बहुत छोटी सी है। लेकिन आ, एक लेग जो बड़ा लेग है वो एक पॉजिटिव साइन हो सकता है बुल्स के लिए। Positive sign in a sense कि बहुत ज़्यादा और नहीं गिरेंगे और थोड़ा बहुत यहाँ पे हम बेस बना सकते हैं। तो इस एरिया पे मुझे लगता है थोड़ा सपोर्ट है। 19,380 एक इंपॉर्टेंट लेवल है जिसको मार्क करके रखिए। अगर कल मान लीजिए छोटा मोटा डिप भी आया और हम 380 के ऊपर ही रहे और फिर से बाउंस कर जाते हैं तो एक पॉजिटिव साइन है। थोड़ा सा हम यहाँ पे हो सकता है एक साइन देखें, यहाँ से बाउंस का कहाँ तक, 19,550, 560। आपको याद होगा जब ये पूरी नई रैली, जो नया ऑल टाइम हाई बना, इसकी जो रैली शुरू हुई थी वो रैली शुरू हुई थी 19,540, 570 के बीच का जो ये एरिया था, इसको पार करने के बाद उसके बाद बहुत तेज़ी से ऊपर की तरफ हम गए थे। तो वापस जब हम गिरे हैं तो वहीं पे सपोर्ट लिया है, फिर उसके बाद हम नीचे आए हैं, लेकिन हम बहुत नीचे भी नहीं आए हैं। 19,350 पे सपोर्ट मिला है, जो जिसकी जिस लेवल की हमने बात भी की थी पिछले वीडियो में। तो ये लेवल इंपॉर्टेंट है। अगर हम यहाँ पे वापस से जाते हैं 19,540, 570 के बीच में उस एरिया पे आपको फिर से सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। राइट now selling करना रिस्की हो सकता है, जो आज का कैंडल स्ट्रक्चर है उसको देखते हुए ऐसा लग रहा है, क्योंकि जो फॉल था मॉर्निंग में आया, उसके बाद पूरे दिन कोई फॉल नहीं आया, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ा नहीं और बहुत ज़्यादा पुट में भी पैसा नहीं बना नहीं, जो कि एक बहुत वियर्ड चीज़ है। तो डेफिनेटली जो लोग बाद में बियरिश गए होंगे वो फंस गए होंगे। Bank Nifty की बात करूँ मैं यहाँ पे, तो Bank Nifty का जो सपोर्ट है 43,850 है, इसके नीचे जाने पे ही बियरिश होगा। अगर 850 के नीचे हम नहीं जाते हैं तो यहाँ पे एक बाउंस की उम्मीद मैं करूँगा 44,300 तक। एक बाउंस आए, उस बाउंस के बाद हम सेलिंग अपॉर्चुनिटी को देखेंगे, लेकिन फिलहाल मुझे लगता है कि यहाँ पे तुरंत सेल करना बहुत अच्छा साइन नहीं होगा। और अगर 43,800 750 एरिया टूट जाए तो फिर बड़े डाउन साइड लेवल खुल जाएंगे। टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज है सिंपल जो है 43,150 पे, हम उसकी तरफ बढ़ चलेंगे। तो ये दोनों लेवल आपको मार्क करके चलना है। यूएस में क्योंकि थोड़ी सी शांति बनी हुई है, नैस्डैक ग्रीन में है, जो आपका आ, क्या कहते हैं यूएस थर्टी है वो भी बहुत ज़्यादा डाउन नहीं है, एस एन पी फ्लैट है, तो चीज़ें निगेटिव बहुत ज़्यादा नहीं है, तो थोड़ा सा ये चीज़ें सपोर्ट करनी चाहिए इंडियन मार्केट को। आईटी सेक्टर आज ग्रीन में बंद हुआ, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है, जिसके बारे में हम बात भी कर रहे थे कि अगर आईटी यहाँ से गिर भी गया थोड़ा सा और, तो भी ये सबसे स्ट्रॉन्ग चीज़ होनी चाहिए अगले छः महीने के लिए अगर आप आ, कुछ भी बाय करना चाहते हैं। तो आईटी ने आज एक अच्छे लेवल से बाउंस दिया है, आ, नीचे वाले सपोर्ट पे नहीं गया, ऊपर से ही मुड़ गया है, तो ये एक अच्छा साइन है। आ, उसके अलावा मिड कैप इंडेक्स जो है वो आज काफ़ी गिरा, लेकिन फिर से लास्ट में उसमें एक बाइंग आई, तो इसको भी हम बहुत निगेटिवली अभी नहीं लेंगे। अगर वापस से हम आज के लो को तोड़ते हैं तो आपके लिए निगेटिव साइन होगा। Nifty फाइनेंस की बात कर लेते हैं, 19,578 लो है, यही सपोर्ट है। इसके नीचे ही अगर हम जाते हैं वापस से, जो आज का लो है ऑलमोस्ट 500, इसको थोड़ा देखना पड़ेगा, 550, तो 19,550 के नीचे अगर जाता है तो यहाँ पे बेयरिशनेस के साइन होंगे, 400 तक के टारगेट्स खुल जाएंगे। तो ये हो गया आपका फाइनेंस की बात। कल Nifty का एक्सपायरी है, तो देखते हैं किस तरीके से वो एक्सपायरी होती है, लेकिन मेन जो ज़्यादातर जो खेल है आजकल Banknifty में ही हो जाता है। और आज की एक्सपायरी की बात करें तो Nifty Banknifty दोनों में अच्छे पैसे बने होंगे, जो भी लोग शॉर्ट थे और हमारा व्यू भी क्लियर था। 19,000 जो अभी बाउंस आए थे 800, 850 और Banknifty में जो बाउंस आए थे ऑलमोस्ट 44,800 के आसपास, वो सारे हम बात ही कर रहे थे कि वो सेलिंग अपॉर्चुनिटी है। वहाँ से हमने एक बहुत अच्छा डाउन साइड मूव देखा ऑलमोस्ट 1000 पॉइंट का। इस 1000 पॉइंट के बाद एक 500 पॉइंट का बाउंस, 600 पॉइंट का बाउंस और फिर अगला फॉल शुरू हो, ऐसी पॉसिबिलिटी होने के चांसेस ज़्यादा मुझे लग रहे हैं। पीएसयू बैंकिंग की बात हमने की थी, एक्सिस बैंक की बात की थी, एसबीआई की बात की थी कि अगली पटकनी जो है इन्हीं को लग सकती है। आज अच्छे से मतलब ऑलमोस्ट 4-5% गिरा है एक्सिस बैंक, तो उसकी बात ही मैं कर रहा था कि इस पर नज़र रखिएगा, जो नहीं गिरा है वो गिरेगा, जो गिरा हुआ है वो नहीं गिरेगा। तो एचडीएफसी बैंक को इन्होंने उठा लिया, आईसीआईसीआई बैंक को आज गिराया है, लेकिन मुझे लगता है आईसीआईसीआई बैंक भी लोअर लेवल से एक अच्छी इसमें रिकवरी आई थी, 924 का लो था अप्रॉक्सीमेटली, तो इसमें भी सिक्स सेवन रुपीज़ का एक बाउंस आया है। तो मुझे लगता है यहाँ पे भी एक अच्छा स्ट्रक्चर बना हुआ है, एक छोटा मोटा बाउंस तो आना चाहिए, मुझे ऐसा लग रहा है, इससे पहले कि हम दोबारा सेल करें। तो मार्केट इतना ईजी नहीं होने वाला। देखिए गैप अप गैप डाउन हो रहा है तो बहुत आसान नहीं होने वाला है। तो बहुत आप ये मत सोचिए कि आपके लिए ही बस मुश्किल है मार्केट, मार्केट सबके लिए मुश्किल हो रहा है। अपने आप को कंट्रोल करना, इमोशन को कंट्रोल करना, ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो रही हैं इस समय। एस बी आई की बात करूँगा मैं, यहाँ पे 586 पे आ चुका है, इसका रेजिस्टेंस है 590, वापस एक बाउंस आए 590, 591, और उसको अगर पार ना करे तो ये सेलिंग अपॉर्चुनिटी की तरह होगा। आईसीआईसीआई बैंक में जो रेजिस्टेंस होगा आपका वो होगा 937, 938, वहाँ तक जाए, उसके ऊपर अगर एक डेढ़ घंटे ना निकले तो वो एक सेलिंग एरिया हो सकता है। कोटक बैंक काफ़ी पिट चुका था, तो ये थोड़ा सा ग्रीन कैंडल इसने बनाया है, इस पर सेलिंग प्रेशर कम रहेगा। तो कोटक बैंक, एचडीएफसी बैंक पे सेलिंग ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होगी। आज भी एचडीएफसी बैंक डेढ़ परसेंट, वन पॉइंट फाइव परसेंट ऊपर बंद हुआ है, काफ़ी पिट चुका था, तो इसमें उम्मीद थी कि यार गिरेगा, तो आज इसने 1490 गया, हमारा टारगेट क्या था 1460 70 तक, 1490 गया और पूरा रिकवर हो गया। तो ये दिखाता है कि यहाँ पे कोई बड़ा बायर बैठा हुआ है। तो अगर बड़ा बायर है और इतने बुरे मार्केट में इसने उठाया है तो 1490 आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया और बाइंग एरिया। और लॉन्ग टर्म वाले लोग जो हैं ऐसे ही एरियाज का वेट करते हैं जहाँ पे वो अपनी पहली एंट्री लेते हैं, सारा का सारा किडनी लीवर बेच के नहीं, थोड़ा सा पहली एंट्री आप यहाँ पे लेते हो। तो ये चीज़ हो गई। उसके अलावा बात करेंगे यहाँ पे एक और आपका बड़ा फेवरेट है आईटीसी। आईटीसी ने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट तोड़ा है 435 का, उसके नीचे हम आए हैं, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे थोड़ा सा और सेलिंग प्रेशर 420, 415 के बीच में कहीं पे आ सकता है, वहाँ तक जाके सपोर्ट ले सकता है। तो ये थोड़ा सा वीक स्ट्रक्चर यहाँ पे दिख रहा है। तो बैंक में, कुछ बैंक में बाउंस की चांसेस हैं और कुछ सेक्टर हैं जो थोड़ा सा अभी भी कमज़ोर दिख रहे हैं। आईटी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। तो ये ओवरऑल मेरा व्यू है मार्केट के बारे में। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो like, share, subscribe. Thank you very much for watching. See you soon. और check the pinned comment and video description for brokerage free trading. Thank you very much. See you soon.